बच्चों, इस वीडियो में उपभोक्तावाद की संस्कृति के जो अभ्यास के प्रश्न हैं, मैं उनके बारे में आपको बताती हूँ कि उनके आंसर क्या हैं। वो आंसर भी आपको इसी बुक में मिल जाएँगे। लेखक के यहाँ पहला क्वेश्चन है, लेखक के अनुसार जीवन में सुख से क्या अभिप्राय है? लेखक के अनुसार जीवन में सुख से अभिप्राय उत्पादों का भोग कर उनसे सुख प्राप्त करना है। इस प्रकार जीवन वर्तमान में आधुनिक उपभोग का भोग करना ही सुख मानता है। क्वेश्चन नंबर दो, आज की उपभोक्तावादी संस्कृति हमारे दैनिक जीवन को किस प्रकार प्रभावित कर रही है? आज की उपभोक्तावादी संस्कृति हमारे दैनिक जीवन को बहुत प्रभावित कर रही है। हम विज्ञापन देखकर उनके पीछे भागते हुए उन वस्तुओं को खरीद लेते हैं। ये वस्तु, हम वस्तु के गुण अवगुण पर विचार नहीं करते। वस्तु के बारे में हम ये भी नहीं जानते कि ये वस्तु कितनी लाभदायक है या कितनी हानिकारक है। अपनी हम केवल विशिष्टता का अनुभव करते हैं। ये हमारे जो दैनिक जीवन के लिए खतरनाक साबित हो रहा है। लेखक, क्वेश्चन नंबर तीन, लेखक ने उपभोक्ता संस्कृति को हमारे समाज के लिए चुनौती क्यों कहा है? लेखक ने उपभोक्तावाद की संस्कृति को हमारे समाज के लिए चुनौती इसलिए कहा है क्योंकि वे चाहते हैं कि हम अपनी परंपराओं का दृढ़ पर दृढ़ रहें तथा नवीन सांस्कृतिक मूल्यों को अच्छी प्रकार से जांच परख कर ही स्वीकार करें। बच्चों, जब हम बाजार में जाते हैं, हम वस्तु की गुणवत्ता नहीं देखते, केवल उसका विज्ञापन देखते हैं और बिना सोचे समझे अंधे होकर हम उन वस्तुओं को खरीद लेते हैं जो हम अपने समाज से पथभ्रष्ट हो रहे हैं। क्वेश्चन नंबर चार, आशय स्पष्ट करना है। जाने अनजाने आज के माहौल में आपका चरित्र भी बदल रहा है और आप उत्पाद को समर्पित होते जा रहे हैं। निम्न पंक्तियों का आशय बताइए। उपभोग भोग को ही सुख मानने का कारण जो है, मनुष्य अधिक से अधिक भौतिक सुख सुविधाओं को जुटाने में लगा हुआ है। इस प्रकार आज के इस उपभोक्तावादी वातावरण में न चाहते हुए भी प्रत्येक व्यक्ति का चरित्र बदल रहा है और न चाहने पर भी हम उसी उत्पाद को ग्रहण करने के लिए प्रयासरत रहते हैं और उसको ही हम सुख मान बैठे हैं। इसका दूसरा भाग है ख, प्रतिष्ठा के अनेक रूप होते हैं, चाहे वे हास्यास्पद ही क्यों न हो। हास्यास्पद कहते हैं हंसी के पात्र बनना। लेखक का मानना यहाँ भी है कि लोग प्रतिष्ठा प्राप्त करने के लिए अनेक प्रकार के कार्य करते हैं। उनके कुछ कार्य तो इतने अधिक मूर्खतापूर्ण होते हैं कि उन्हें देखकर ही हंसी आ जाती है।
इसी प्रकार प्रतिष्ठा में वृद्धि नहीं होती, बल्कि लोग उनका मजाक भी उड़ाते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच, कोई वस्तु हमारे लिए उपयोगी हो या न हो, लेकिन टीवी पर विज्ञापन देखकर हम उसे खरीदने के लिए अवश्य ललायित होते हैं। क्यों? <clears throat> निम्न पंक्तियों में हम टीवी पर जब कोई विज्ञापन देखते हैं तो वह हमें आकर्षित करता है, यानी अपनी ओर खींच लेता है कि उस विज्ञापन को देखकर हम उस विज्ञापन से इतने प्रभावित हो जाते हैं। आवश्यकता न होने पर भी हम उनको जो वस्तुएँ होती हैं उनको खरीद लेते हैं और खरीदने का जो प्रस्तुतिकरण हमें उस अनावश्यक वस्तुओं को खरीदने के लिए बाध्य कर देता है। क्वेश्चन नंबर छः, आपके अनुसार वस्तुओं को खरीदने का आधार वस्तु की गुणवत्ता होनी चाहिए या उसका विज्ञापन? यहाँ पर आप तर्क दीजिए। मेरे विचार से मैं किसी भी वस्तु को खरीदने से पहले उसकी गुणवत्ता पर विचार करना चाहती हूँ। इसके साथ ही उस वस्तु के संबंध में भी सोचना चाहिए, केवल विज्ञान, विज्ञापन से प्रभावित होकर कुछ नहीं खरीदना चाहिए, क्योंकि विज्ञापन में तो उत्पादन वस्तु को इस प्रकार के उत्पादक जो होते हैं वस्तु को इस प्रकार के लुभावने रूप में प्रस्तुत करता है कि उपभोक्ता उसकी चमक दमक देखकर उसमें फंस जाता है और उसको खरीदने के लिए विवश हो जाता है। वह उस वस्तु की उपयोगिता पर गुण विचार नहीं करता। यदि वह वस्तु हमारे लिए उपयोगी नहीं है और हम उसकी गुणवत्ता से संतुष्ट नहीं हैं तो हमें वह वस्तु खरीदनी नहीं चाहिए। <clears throat> क्वेश्चन नंबर सात, पाठ के आधार पर आज के उपभोक्तावादी युग में पनप रही दिखावे की संस्कृति पर विचार व्यक्त कीजिए। आज के इस उपभोक्तावादी युग में प्रत्येक व्यक्ति दूसरे की होड़ में लगा हुआ है। वह अपनी छोटी गाड़ी से संतुष्ट नहीं है, बल्कि दूसरे की बड़ी गाड़ी देखकर खरीद लेता है। एक विवाह में जितना खर्च किया तथा शान दिखाई दी, दूसरा भी उसको दिखाने के लिए चाहे उसको कर्ज लेना पड़े, वह भी उससे पीछे नहीं रहना चाहता। इस प्रकार आज के उपभोक्तावादी युग में लोग दिखावे की संस्कृति पर अधिक ध्यान देते हैं, जो हमारे समाज के लिए हानिकारक है। क्वेश्चन नंबर आठ, आज की उपभोक्ता संस्कृति हमारे रीति रिवाजों और त्योहारों को किस प्रकार से प्रभावित कर रही है? अपने अनुभव के आधार पर एक छोटा अनुच्छेद लिखिए, कम से कम पचास शब्द उसमें होने चाहिए। आप इस अनुच्छेद में अपने माता-पिता की सहायता से रीति रिवाज हो या कोई त्यौहार हो, कैसे मनाते हैं उसके बारे में उनसे पूछ करके लिखिए। बच्चों, इस वीडियो में उपभोक्तावाद की संस्कृति के पूरे प्रश्न मैंने आपको समझाए हैं, ये आपको अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखने हैं।